नविश्कार दोस्तों में दिव्यान शीर और एक बार फिर हाजर हूँ SBD News की खास खबरों के साथ बेशे आज 13 अप्रेल 2024 शनिवार शाम 17 बजे राजस्तान की बड़ी खबरी रक्षा मंत्री राजना सिंग ने कहा कि 36 गर्ड श्री राम के तको भूमी रही है यहां के आदिवासी वोट बैंक नहीं बलकि देश की गौरव है कॉंग्रेस बिग बोस का शो बन गई है और इसके नेता एक दूसरे का कपड़े फाड रही है आने वाले समय में भारत की राजनीती सेन का सफाया हो जाएगा 10 साल बाद बच्चे पूछेंगे की क्या है कॉंग्रेस राजना सिंग ने आगी कहां की Cougरेस ने 5 साल तक 26 गढ़ में सिरफ प्रश्चाचार किया है यहां लोगों का कोई भागे बदल सकता है तो वो है सिरफ भाजबा राजना सिंग ने ये बाते दंतेवाडा की गीदम में सबाके दुरान कहीं ये इलाका बस्त टाइगर कहे जाने वाले कॉंग्रेस के दिवंगत नेता महेंदर कर्मा का गड़ रहा है भारत सरकार के ओर से इस साल मिले हीट वेब के अलर्ट के बाद राजसान चिकिस्सा विभाग को S.C.S. शुबरासिंग ने बैठक लेकर सभी आवश्रक तयारिया रखने के निर्देश चारी किये है चिकिस्सा S.C.S. शुबरासिंग ने कहा कि जलवायू परिवर्तन के कारण इस साल अत्यादिक गर्मी रहने के आसार है और इसको लेकर भारत सरकार से भी अलर्ट मिला है भारत सरकार के अलर्ट को देखते हुए हमने पहले से तयार यांश्ट चुब करती है राजसान को गर्मी एवं लू से सर्वादिक प्रभाविक प्रदेशों के श्रेणी में माना गया है प्रदेश में अप्रेल से जून माह के बीच गर्मी एवं हीट वेव का आत्यादिक प्रकोप रहने की संभावना है लोकसुबा चनाव के बीच भाजपा के निताओं के राजसान में लगातार दोरे जारी गी और इसी बीच शनिवार को जैपुर में कॉंग्रिस सुरक्षा एवं नागरिक उड़ायन राजयमंत्री वीके सिंग जैपुर पहुंचे इस दुरान वीके सिंग एक नीजी होटल में मेडिया से रूबर हुए वीके सिंग ने राजसान में एक बार फिर 25 की 25 लोकसुबा से जीतने का दावा किया उन्होंने कहा कि इस बार नहके वल सभी सीटों पर जीत दर्ज होगी बलकि वोट का मार्जन 15 फिस्दि से जादा होगा इसके साथ ही जनरल वीके सिंग ने कॉंग्रिस पर भी निशाना सागा अपने जैपुर दोरे के दुरान वीके सिंग प्रेसवारता से पहले राजपु समाज से जुड़े संगचनों के प्रतिनीद्यू से मिले और भाजपा के पक्ष में वोट देने का आखरेट किया माधा वैश्णों देवी के दर्शन अब और आसान होगे रेलबे उदैपुर से जम्मू के लिए समर स्पेशल गरी ब्रत ट्रेन चला रही है ओतर पश्मी रेलबे अजमेर मंडल के जनसंपरक अधिकारी अशोक चुहान ने बताया कि गरी ब्रत ट्रेन संख्या 04656 जम्मू केंट से 25 अप्रेल को 5 बचकर 20 मिनट पर आवाना होगी और अगले दिन शुक्रवार सुबह 7 बचकर 15 मिनट पर उदैपुर आएगी राजसान के धार्मिक प्रेटकों को मातावैश्णो देवी के दर्शन सुलब कराने के लिए रेल विभाग ने 25 अप्रेल से गरी ब्रत समर स्पेशल ट्रेन चलाने का निने किया है जिसने सभी कोच थर्ड एसी श्रुनी के होंगी ट्रेन जम्मू से उदैपुर और उदैपुर से जम्मू के बीट चलेगी जैपुर में लोगसभा चुनाव प्रचार को ओर धार देने के लिए शुकरवार को कैम्पन कमेटी की पहली बैठक कमेटी अध्यक्ष अशूग घहलोत की अध्यक्षता में प्रदेश कॉंग्रेस के वोर्रूम में हुए इसमें PCC चीफ गोविन सिंग दुटासरा प्रदेश प्रभारी सुक्षिंदर सिंग रधावा पूरो मंत्री शकुंतरा रावत ममता भुपेश विधायक अर्जिन भामनिया से कई सदश्य शामिल हुए कैम्बिन कमेटी में 32 सदस्य हैं लेकिन पहली बैटक में करीब 12 सदस्य ही शामिल हो सके और भही कुछ को वर्चुल बैटक से जुड़ा गया है सुत्र के मताबिक बैटक में पहले चरण के जुणाव को और तेज करने के लिए जरूरत के हिसाब से लोगसभा सीटों पर केंद्रे नेताओं के चुणावी सबा वे रोडशो करानी और बूच सतर तक कॉंग्रेस की गारंटी योजनाओं की जानकारी देने को लेकर रणन समाज के प्रतिनिदी मंडल ने यह एलान किया गुजरात के राजपोट में एक सवा के दुरान भाजपा सांसर वे केंद्रे मंतरी पुर्शोतम रुपाला ने राजपु समाज महिलाओं पर कतित तोर पर अभद्र टिपने की थी और इसके साथ ही करनी सेना के अधक्ष महि पाल सिंग मकराना की गुजरात में गिरफतारी से राजपु समाज में आकरोश है करनी सैना जिला ध्यक्ष में मारवार राजपु सवा जिला प्रतिनिदी चंदन सिंग ने बताया कि गुजरात के राजपोट में एक सवा के दुरान भाजपा सांसर्थ और केंद्रे मंतरी उर्शोतम रुपाला ने राजपु समाज के बहु बेटियों पर अबद्र डिपने की इससे नारा समाज की महिलों ने रुपाला की टिकेट काटने की मांग की है रासमन में जिला जेल में एक शम्ता से अधिक जादा कैदी मिले हैं इस कारण 65 कैदियों को दूसरे जेलों में शिफ्ट किया गया इसके बाद अब जीला कारेगरह में 89 कैदी बचे ही अपर जीला एवं सेशन नायजीश मनीश कुमार वैश्णों ने जब जीला कारेगरह का उचक निरिशन किया तो यह खुलासा हुआ दरसल अपर जीला इवं सेशन नायजीश मनीश कुमार वैश्णों ने जीला जेल का उचक निरिशन किया और इस दोरान जेल में क्षमता से अधिक कैदी मिले पर 65 कैदियों को दूसरे जीलों की जेलों में शिफ्ट किया नियादीश वैश्नम ने बताया कि जिला विदिक सेवा प्रादिकरन अध्यक्ष राग्वेंदर काशवाल की निर्देश पर जिला कारेग्रह का ओचक निरिक्षिन करके जेल में भोजन, सफाई, आवास, विवस्ताओं का अजाज दानी लगया निर्देशन के दुरां कारेग्रह में क्षमता स्यदी कैदी मिले पर उन्हें शिफ्ट किया गया राजसान में आज अंधर के साथ बारिश और ओली गिनी की संभाव ना है मौसब के इंदर जैपु ने राजसान के 30 जिलों के लिए अलर्ड चारी किया है इन जिलों में दोपहर बाद 30 से 60 किलोमेटर की रफतार से आंधी चल सकती है और वहीं आज दिन में बिकानेर बे बारश होई सुबै से गंगानगर, बिकानेर, हनुमानगर, चूरू, जुनजनू, जैसलमेर, चोधपुर और नागोर में बादल चायन हुए है पिकानेर, जैसलमेर के एरिया में सुबै 25 किलोमेटर की रफतार से तेज हवा चली और इदर जैपूर, सीकर, अजमीर और पाली की एरिया में भी हलके बादल चायन हुए जैपूर में आज दोपहर की बाद आदी चलने और पादल चाने की साथ साथ बारिश की भी संभाव नहीं और इससे पहले कल भी जैपूर में देर शाम पादल चली से ठंडी हवाई रही जैपूर का नियूंतम तापमान 23 डिगरी सेल्सियस दर्च हुआ जो कल की मुकाबले कम रहा और आज जैपूर में दिन के तापमान में भी गिरावट होने की संभावना है दोसा के लवान नगरपाली का मुख्याले पर नलो में एक महा से पीने का पानी नहीं आने और जल्दाय विभाग पर नगरपाली का अध्यक्ष को कई बार अवगत करवाने के बाद भी पेजल की कोई विवस्ता नहीं करने पर महिलाओं का गुसा फूट पड़ उन्होंने जल्दाय विभाग की तंकी पर चड़ कर नारेबाजी की और प्रदर्शन किया सोचना मिलने पर जल्दाय विभाग की करमचारियों को महिलाओं में खरी खूट सुनाई करमचारियों ने समझाईश कर उन्हें टंकी से उतारा और आश्वासन की बाद उन्हें घर वो भीरत दिया कि परश्मी मद्य रेलवे के कोटा मंडल के मंडर लेप्रवंदक मनीश तिवारी ने कोटा भरत्पूर खंड का विंडो ट्रेलिंग का मिरिक्षन किया कोटा मंदल के सुत्रों ने बताया कि अमरिक भारा स्टेशन योजना के अंत्रगर 17 स्टेशन का पुरहर विकास कारे किया जा रहा है जिसके कुल लागत 356.85 करोड रुपे है पुरह विकास कारे की प्रगति का नियमित निरिक्षक मंदल रेड प्रबंद मनीच तिवारी कर रहे है अजमेर के विमला मार्केट में शुपरवार सुबह 9 बजे आग लग गई जिससे अफरा तफ्री मच हुए तीन मंचिला बेल्डिंग की 15 दुकाने, तीन गुदाम और एक ओफिस पूरी तरह आग के चपेट में आगए आसपास के दुकानों को भी नुकसान पहुचा है और एसी में गैस भने वाले गुदाम में रखे सिलैंडर भी रह रहकर फट ली है 18 दमकलों ने 300 से ज़्यादा फिरे लगाई है और फिर भी आग पर पूरी तरह कावू नहीं पाया गया है तीन थानों की कोर्स ने मोके पर मोर्चा समवाल रखा है और प्रभावित इलाके की 150 से अधिक दुकानों को बंद करवाया गया है 18 अप्रेल को बाबाशाम जी का तिलक और सेवा पूजा की जाएगी और ऐसे में 19 घंडे तक मंदिर में दर्शन बंद रहेंगे मंदर कमीटी ने इस सबन में आदेश चाली की है मंदर कमीटी के अध्यक्ष प्रताप दिल्चुहान ने बताया कि 18 अप्रेल को बाबाशाम की इश्रेश सेवा पूजा और तिलक होगा ऐसे में मंदर में 17 अप्रेल की राग 10 बजे से 18 अप्रेल की शाम 5 बजे तक दशन बंद रहेंगे और ऐसे में भक्त इसके बाद विदर्शन करने के लिए आएंगे राजसान की अजमेर से चंडिगर के भी चलने वाली वंदेभालत एक्सपेस ट्वेन का लुक बदल गया है और अब ये ट्वेन भगवा रंग में तब्तील हो गई है अजमेर दिली केंट चंडिगर वंदेभारत के लिए रंग केसरिया रंग के होंगे पिछले साल ये ट्वेन अजमेर दिली केंट के भी शुरू हुई थी और इससे पहले ये चंडिगर तक इसे भढ़ाया भी गया था सफेद रंग वाले रेक को भी केसरिया रेंग से रिप्लेस किया गया है। अजमेर दिली केंट चंडिकर वंदे भारत ट्रेन के नए लुक को देखकर यात्रे भी सब्द रह गए है। पर खास बात है कि ट्रेन का टीटी भी राजस्तानी बेश पुशा में नजर आया। सील किये गए MMS के रिकोर्ड रूम की चावी ACB ने अस्पतार प्रशासन को सुंप दी है। और अब अस्पतार प्रशासन एक नई कमेटी बना कर यहां मोजूद दस्तावेच और अनिकाल जोकी जार्ज करवाएगा। इवं मानिक प्रादिकरण के जरी प्रस्तूत FSS Adenium 2006 Rules of Regulation के तहर्ट हेल्थ डिंग की कोई भी official definition नहीं है। फिलाल इस गुल्डिंग में इतना ही और फिर हासिर हूंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ। कॉमेंट बोक्स में हमें बताइए कि आप किस तरह की खबरे पढ़ना पसंद करते ही। आपके फीडबैक के बाद ही हम खबरों का चैन करेंगे। आप अपनी राए कॉमेंट बोक्स में जरूर बताइए। आपने बाद